कुएं में गिरा अजगर,बांस की डालियां और रस्सी की मदद से रेस्क्यू कर निकाला गया बाहर। shivpuri जिले के बैराड़ थाना क्षेत्र के गांव टोरिया में कुएं में गिरे अजगर सांप की जान आखिरकार ग्रामीणों और वन विभाग की टीम की सूझबूझ के कारण बच गई। दरअसल टोरिया गांव में किसान अनूप यादव के खेत पर बने 50 फीट गहरे कुएं में एक अजगर सांप गिर गया। खेत पर पहुंचे अनूप ने जब कुएं में झांक कर देखा तो अजगर फुफकारता हुआ नजर आया, जिसके बाद अनूप ने कुएं में अजगर सांप गिरने की सूचना वन विभाग अमले को दी, जिसके बाद वन विभाग की टीम और ग्रामीणों ने कुएं में गिरे अजगर को निकालने का प्रयास किया। वन विभाग की टीम और ग्रामीणों ने बांस की डलिया में पत्थर रखकर रस्सी से बांधकर कुएं को डलिया को कुएं में डाला और अजगर सांप जब डलिया में बैठा तो धीरे धीरे कुएं से ऊपर खींचा गया। अजगर सांप को कुएं से बाहर निकालने के बाद वन विभाग की टीम ने उसे एक बोरे में डालकर सुरक्षित जंगल में छोड़ दिया। इस दौरान कुएं से अजगर सांप का रेस्क्यू देखने ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई। बताया जा रहा है कि अजगर सांप तीन चार दिन पहले कुएं में गिरा था, लेकिन नौकर ने खेत मालिक को बताया नहीं। अगर ज्यादा दिन तक अजगर कुएं में रहता तो वो मर जाता, क्योंकि कुएं में खाने को नहीं मिलता, साथ ही ठंडा पानी वैसे ही अजगर जैसे कोल्ड ब्लड वाले प्राणी को सूट नहीं करता, इस कारण उसकी मौत हो जाती।